जो पांच साल के अंदर इसने रिटर्न दी है 20.62% के सीएजीआर से, तीन साल के अंदर 38.07 और एक साल के अंदर 20.54 के परसेंट के हिसाब से रिटर्न दिए है इसने। अगर आप मोटे मोटे तौर पे एक साल का रिटर्न देखोगे तो आपको एचडीएफसी अच्छा लगेगा, क्वांट अच्छा लगेगा, लेकिन तीन साल का रिटर्न देखोगे तो आपको पीजीआईएम दिखेगा। तो वहां पर क्या करना चाहिए हमें, देखो आपको पता होना चाहिए आप किस तरीके के इन्वेस्टर हो। अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हो तो वहां पर जाओ जहां पे मोमेंटम ट्रेड होता है। जैसे मैंने आपको बताया, जैसे क्वांट है वो म्यूचुअल फंड शॉर्ट टर्म में अच्छे रिटर्न देने की कैपेबिलिटी रखता है और उसने खुद को प्रूव भी करा है। लेकिन जब आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो तो आपको वैल्यू investing वाली जो म्यूचुअल फंड है उसकी साइड जाना चाहिए। इसके पीछे रीजन ये होता है कि आपको उसके जो एनएवी होते हैं वो आपको सस्ते प्राइस में मिलते हैं और जब मार्केट ग्रो कर रही होती है तो आपको वो एनएवी काफी काम आते हैं, क्योंकि आपने सस्ते में खरीदा है, अब वो ऑल टाइम हाई के आसपास है और आपके रिटर्न्स काफी ज्यादा अच्छे बन जाते हैं। लेकिन उससे पहले देखेंगे क्या ये अपने कंपटीशन को बीट कर भी पा रहा है किसी भी एरिया में या फिर नहीं, और एक्सपेंस रेशियो क्या है। इस म्यूचुअल फंड के मेनली तीन कंपटीशन है, पहला है एचडीएफसी, दूसरा इकोटेक, तीसरा है एक्सिस। अगर आप एक साल के रिटर्न की बात करोगे तो यहाँ पे ये सबसे ज्यादा बीट हुआ है, यहाँ पे इसने बहुत ही गंदे रिटर्न दिए हैं और यही एक दिक्कत वाली बात है क्योंकि बेंचमार्क से बुरी तरीके से बीट हुआ है। वहीं पर लास्ट तीन साल के अंदर के रिटर्न देखोगे तो सबसे हाईएस्ट रिटर्न देने वाला जो म्यूचुअल फंड था वो था पीजीआईएम। लाइव सीएजीआर की भी बात करोगे तो यहां पर भी आपको सेकंड लोएस्ट या फिर लोएस्ट रिटर्न यहां पे देखने को मिल रही है, इवन not second lowest. तो अगर आप वेरी लॉन्ग टर्म की बात करोगे या शॉर्ट टर्म की बात करोगे तो ये फंड किसी लायक नहीं है। मिड कैप के अंदर काफी अच्छे काम कर रहा है अगर आप तीन साल के लिए इन्वेस्ट करते हो तो। एक्सपेंस की बात करोगे तो एक्सपेंस के अंदर इसके एक्सपेंस रेशियो है 0.42% के आसपास का और एग्जिट रोड है 0.50% के आसपास का। कंपटीशन की बात करोगे तो सेकंड लोएस्ट आपको यहाँ पे एक्सपेंस रेशियो देखने को मिलेंगे। तो क्या अच्छी बात है? हाँ, ये अच्छी बात है, लेकिन जब रिटर्न में इतने ज्यादा कॉम्प्रोमाइज हो जाए तो एक्सपेंस रेशियो मेनली इतना ज्यादा मैटर नहीं करते क्योंकि आपके रिटर्न कॉम्प्रोमाइज हो रहे हैं यहाँ पे। तो क्या करने वाले हैं, ये आगे रिटर्न दे पाएगा नहीं दे पाएगा, क्योंकि अभी तक तो ठीक भी लग रहा है किसी केस में और किसी केस में क्वेश्चन भी है। अब हम देखेंगे इसका पोर्टफोलियो जहां पे हमें ज्यादा चीजें क्लियर हो जाएंगी। जैसे आप पोर्टफोलियो एनालिसिस करने आते हो तो 94.75% इक्विटी में इन्वेस्ट किया है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। ज्यादा से ज्यादा पैसा इन्वेस्ट करो। कैश 5% के आसपास है, कोई दिक्कत नहीं है। बिल्स के अंदर 0.2% इसको इग्नोर किया जा सकता है। तो मोटे मोटे तौर पे इक्विटी में इन्वेस्ट करा हुआ है तो ज्यादा रिस्क ले रहे हैं, अच्छी बात है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब बात करेंगे सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन की। सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर auto part, specialised finance, IT, diversify chemical और इन्वेस्टमेंट बैंकिंग आपको दिख रही है। देखो जो सबसे मेजर चीज इसके अंदर मिसिंग है वो है प्राइवेट बैंक्स, जो मुझे लगता है इसके अंदर हो सकते थे लेकिन इन्होंने इन्वेस्ट नहीं करा है। ज्यादातर प्राइवेट बैंक लार्ज कैप के अंदर है तो मिड कैप के अंदर ही इग्नोर करना, जो कि मेरे हिसाब से ठीक भी है और जो ठीक नहीं भी है। तो इसके ऊपर मैं बात नहीं करना चाहता क्योंकि उनके पोर्टफोलियो में नहीं है। ऑटो पार्ट्स की बात करें, अच्छा सेक्टर है, स्पेशलाइज्ड फाइनेंस अच्छा है, IT अच्छा है, कंपनी केमिकल अच्छा है।
लेकिन जो इनके पास मोटे मोटे तौर पे है सेक्टर के अंदर, वो अच्छे सेक्टर है, कोई बुरे सेक्टर नहीं है। बैंकिंग है जो कि मैं मिस कर रहा हूं। अब बात करेंगे करंट होल्डिंग पैटर्न की। करंट होल्डिंग पैटर्न के अंदर जुबिलेंट फूड वर्क्स दिख रहा है आपको, जिसके अंदर इन्होंने इन्वेस्ट करा हुआ है 3.36 और रिसेंटली थोड़ी होल्डिंग बढ़ाई है। उसका दिख रहा, उसके बाद दिख रहा है चोला आपको, उसका दिख रहा है ट्यूब इन्वेस्टमेंट, उसका टिमकेन, उसका Persistent System, Max Health Care, Phoenix Mills, Cummins, और उसके बाद आप देखोगे नवीन फ्लोरिंग दिख रही है आपको, उसके बाद इंद्रप्रस्थ गैस दिख रहा है आपको, S D, H D F C दिख रहा है आपको, एबट दिख रहा है आपको, गुजरात गैस दिख रहा है। तो अगर आप मोटे मोटे तौर पे इसके म्यूचुअल फंड को एनालाइज करोगे नीचे चल करके, तो इसके अंदर मुझे थोड़ी चीजें गड़बड़ दिख रही हैं और थोड़ी चीजें सही भी दिख रही हैं। अच्छी चीजें क्या है, सबसे पहले आप यहाँ पर देखो, मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। जुबिलेंट जो फूड वर्क्स है ये अच्छी चीज है, लेकिन इस फंड के अंदर ज्यादा डेट हो चुका है, तो ये थोड़ा रिस्क हो सकता है इस म्यूचुअल फंड के लिए, क्योंकि सबसे बड़ी होल्डिंग इसके अंदर है। लेकिन उसके बाद अगर आप चोला को देखोगे तो यहाँ काफी अच्छा, ये काफी अच्छे लेवल पे ग्रो कर रहा है और इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं, फाइनेंस कंपनी है, personal finance के अंदर काम करती है, तो बढ़िया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ट्यूब इन्वेस्टमेंट ओके ओके इस टाइप की कंपनी आपको दिख रही है, लेकिन यहाँ पे ग्रोथ आ रही है क्योंकि मिड कैप की है, लेकिन अच्छे लेवल की ग्रो कर रही है। परसिस्टेंट सिस्टम के अंदर इन्होंने इन्वेस्ट करा हुआ है तो अच्छी बात है, इसके अंदर ग्रोथ आ चुकी है। मैक्स हेल्थ के अंदर देखो, हेल्थ केयर के अंदर ना कोई लीडर आपको दिख नहीं रहा, तो ये थोड़ा रिस्क वाली बात है। तो अगर मैं मोटे मोटे तौर पे पोर्टफोलियो की बात करूंगा तो पोर्टफोलियो मुझे ओकिश लेवल का दिख रहा है, यहाँ पे कुछ बहुत आउटस्टैंडिंग नहीं हो रहा है। पांच साल के अंदर 18.05% के रिटर्न, तीन साल के अंदर 26.71% के रिटर्न और एक साल के अंदर 23.75% के रिटर्न अच्छे हैं, बट बहुत ज्यादा अच्छे नहीं है, क्योंकि वैल्यू investing में ऐसे ही रिटर्न आते हैं। यहाँ पे सीएजीआर काम नहीं कर रहा होता, यहाँ पे डिपेंड करता है कि आप इन्वेस्ट कब कर रहे हो। जब आप डाउन साइड ज्यादा इन्वेस्ट करते हो तो आपका रिटर्न दूसरी साइड में ज्यादा आ जाते हैं। वहीं पे ग्रोथ investing के अंदर जब इंटरेस्ट रेट कम होता है तो वहां पे ज्यादा अच्छे रिटर्न मिल रहे होते हैं। तो डिपेंड करता है आपका investing स्टाइल क्या है, वैल्यू है तो आपके लिए ये रिटर्न अच्छे हो सकते हैं, लेकिन अगर आप ग्रोथ के अंदर इन्वेस्ट करते हो तो आपके लिए हो सकता है ये रिटर्न काफी ज्यादा कम हो। अब बात करेंगे कंपटीशन की कि क्या ये अपने कंपटीशन को बीट कर पा रहा है या फिर नहीं। इस फंड के मेनली तीन कंपटीशन है, एच डी एफ सी, कोटक और निप्पॉन। अगर आप एक साल का रिटर्न देखोगे तो 24% के दिए हैं एक्सिस ने, और बाकी सब के आप रिटर्न देख सकते हो यहाँ पे बुरी तरीके से बीट हुआ है। और सबसे कम रिटर्न दिया है किसने, एक्सिस म्यूचुअल फंड ने। तीन साल की भी बात करोगे तो वहां पर भी ये बहुत बुरी तरीके से बीट होता है। अगर आप लाइव सीएजीआर की बात करोगे तो वहां पे चीजें कहीं ना कहीं ऑन एन एवरेज आ जाती है। जैसे मैंने आपको बताया वैल्यू investing लॉन्ग टर्म के अंदर आपको अच्छे रिटर्न देता है, वहीं पे ग्रोथ शॉर्ट टर्म के अंदर आपको काफी ज्यादा अच्छे रिटर्न बना करके दे पाता है। जैसे कोटक का फंड है वो ग्रोथ स्टॉक की साइड ज्यादा फोकस करता है उसका फंड मैनेजर, इसलिए अच्छे रिटर्न आते हैं। H D F C growth side है लेकिन यहाँ पे वैल्यू है, लेकिन लॉन्ग टर्म के अंदर ऑन एन एवरेज सबके रिटर्न सेम ही आ जाते हैं। तो शॉर्ट टर्म और मिड टर्म के लिए ये फंड मुझे कुछ खास समझ नहीं आ रहा, लेकिन जो दो साल आने वाले हैं उसके अंदर काफी अच्छा परफॉर्म कर सकता है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं ये मैं आपको आगे चल करके बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आपका जानना जरूरी है कि पैसे कितने ले रहा है हमसे। 0.55% के एक्सपेंस रेशियो बहुत अच्छे एक्सपेंस रेशियो है। एक परसेंट से जितना कम उतना बढ़िया आपका पैसा बचा रहेगा। एग्जिट लोड है एक परसेंट के आसपास का, साल भर के बाद ये भी हो जाएगा जीरो। अगर आप एयूएम साइज की बात करोगे तो सबसे कम AUM size asset under management मिल रहा है, सॉरी सेकंड सबसे कम, सेकंड लीस्ट मिल रहा है आपको। लेकिन अगर आप बाकी कंपटीशन से बात करोगे तो इससे कम है कोटक इमर्जिंग के एक्सपेंसेस। मेरे चचा आप थोड़ा कम कर लो अपना एक्सपेंस, कोटक पे तो ले आओ क्योंकि वो रिटर्न आपसे ज्यादा अच्छे दे पा रहा है। लेकिन जो है यही है। अब बात करेंगे पोर्टफोलियो की कि आने वाले टाइम पे मुझे ऐसा क्यों लगता है ये फंड आपको थोड़ा ज्यादा अच्छा रिटर्न बनाते हुए दिख सकता है। जैसे ही आप पोर्टफोलियो के ऊपर आओगे यहाँ पे आपको दिखेगा 89.39% के आसपास इक्विटी। क्यों? मुझे आंसर चाहिए इसका, क्यों? मतलब 90% भी इक्विटी में नहीं है, क्या सेंस है इस चीज का भाई? उसके बाद कैश 10%, मतलब वैल्यू investing की मार्केट गिरेगी तो अपॉर्चुनिटी मिलेगी, तो 10% कैश सीरियसली क्यों? मुझे नहीं समझ आया। ट्रेजरी बिल्स के अंदर 0.55%, चलो ठीक है आपने फिर भी सेविंग के लिए खेल लिया, वो मैं समझ पाता हूँ, लेकिन जो कैश है वो मेरे को थोड़ा डाइजेस्ट नहीं हो पा रहा है। इसके तीन तरीके हैं देखने के। पहली चीज, अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो कैश होना चाहिए इन्वेस्ट करने के लिए। दूसरी चीज, अगर कोई अपना एनएवी बेच करके पैसा निकालना चाहता है इन्वेस्टर तो उसको भी पैसा देना पड़ता है जो कि कैश से जाएगा। तीसरी चीज कि भाई अगर मैंने मार्केट के अंदर डाउनफॉल में इन्वेस्ट कर दिया तो मेरे ज्यादा पैसे बनते हुए दिखेंगे। तो ये तीन रीजन हो सकता है। आपको क्या लगता है? मेरे को पर्सनली पहला वाला ज्यादा लगता है और दूसरा या तीसरा वाला थोड़ा ज्यादा लगता है कि डाउनफॉल के अंदर थोड़ा ज्यादा मैं खरीद पाऊंगा। अभी भी ये थोड़े से डरे हुए हैं, लेकिन यार म्यूचुअल फंड मैनेजर हो आप, क्यों डरना है आपको? लेकिन जो है यही है। अब देखेंगे सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन। सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर specialised finance, auto, investment banking, retail और प्राइवेट बैंक्स, बढ़िया सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन है। तीन सेक्टर India के अंदर बहुत ज्यादा चलते हैं, फाइनेंस मतलब बैंकिंग, दूसरा हो गया कंज्यूमर मतलब खाने पीने की चीजें जो रिटेल में आ जाती है, तीसरा हो गया आपका IT, और IT इस समय पे मरा हुआ है क्योंकि उसने पहले बहुत अच्छे रिटर्न दिए हैं। तो अगर आप मोटे मोटे तौर पे देखोगे तो इन तीन चीज के अंदर ही जा रहा है। और कंज्यूमर के अंदर ही पार्ट, कंज्यूमर के अंदर ही आता है ऑटो पार्ट भी, कि भाई ऑटोमोबाइल्स बनेंगे और ऑटो पार्ट बिकेंगे। और जब इन्फ्लेशन कम होता है, सस्ते प्राइस पे अगर आपको लोन बनता है तो लोग क्या खरीदते हैं? लोग घर खरीदते हैं, लोग गाड़ियां खरीदते हैं, और ऑटो पार्ट गाड़ियों में आता है। घर से ज्यादा सस्ती मिलती है तो ज्यादा लोग पहले गाड़ी खरीदते हैं, तो अच्छा सेक्टर है। सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन वाइज मुझे कोई दिक्कत नहीं लग रही अभी तक। अब बात करेंगे टॉप होल्डिंग stocks की। टॉपिक के अंदर आपको दिख रहा है चोला, काफी अच्छा स्टॉक है फाइनेंस के अंदर, बहुत बढ़िया स्टॉक है। ये अगला बजाज फाइनेंस बनने की उम्मीद दिखा रहा है, लेकिन रिटर्न बहुत अच्छे दे रहा है। बजाज फाइनेंस बने ना बने, बहुत बढ़िया स्टॉक है, मुझे काफी पसंद है। इंडियन होटल एक अच्छा स्टॉक है, आज की डेट में काफी लोग बुलिश है, अच्छे रिटर्न भी दे रहा है, तो अच्छी चीज है। आईसीआईसीआई बैंक बढ़िया है, अच्छे प्राइस पे खरीदा इन्होंने। एस्ट्रल काफी अच्छा है, सुप्रीम इंडस्ट्री काफी अच्छा है, परसिस्टेंट सिस्टम काफी अच्छा है, ट्रेंड काफी अच्छा है, कमिंस काफी ज्यादा अच्छा दिख रहा है, पीआई इंडस्ट्री अच्छी दिख रही है, टीवीएस मोटर अच्छा दिख रहा है। इस म्यूचुअल फंड, इस स्टॉक का नाम मैं कभी नहीं बोल पाता, इस कंपनी को मैं स्किप करूंगा। उसका उसके बाद सोना बीएलडब्ल्यू काफी अच्छा स्टॉक है ये भी। ऊनो मिंडा काफी अच्छा है, यूएनएनओ, यूनो, ऊनो, हम ऊनो खेलता था मैं इसलिए ऊनो कह रहा हूँ। तो मोटे मोटे तौर पर अगर आप इसका एनालिसिस करोगे, जो टॉप होल्डिंग आपको दिख रही है जहां पे इन्होंने पैसा डाला हुआ है, वो चीज इसकी काफी ज्यादा अच्छी है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप जाके खुद भी एनालाइज कर सकते हो, बाकी सारे stocks देख सकते हो, बट मोटे मोटे तौर पे अच्छे stocks पिक करे हुए हैं।
मोतीलाल ओसवाल हमने खोला हुआ है पाँच साल के अंदर 17.97 परसेंट के सीएजीआर से, तीन साल के अंदर 35.51 परसेंट के सीएजीआर से और एक साल के अंदर 25.67 परसेंट के सीएजीआर से एक शानदार रिटर्न देते हुए मोतीलाल ओसवाल ने अपने कंपटीशन को बीट करा है। इवन लेट राकेश झुंझुनवाला जी भी कहते हैं अगर आप अपने पोर्टफोलियो को 20 परसेंट से ग्रो कर लो तो आप मार्केट के किंग हो, तो इसने तो और भी ज़्यादा शानदार रिटर्न दिए हैं। अब बात करेंगे इसके कंपटीशन की कि क्या ये अपने कंपटीशन को बीट कर भी पा रहा है। रिटर्न तो अच्छे हैं, बेंचमार्क को तो ये बीट कर रहा है, लेकिन कंपटीशन इससे ज़्यादा अच्छे रिटर्न तो नहीं दे रहा। इस फंड के और ऐसी स्ट्रैटेजी के साथ मेनली तीन म्यूचुअल फंड आते हैं जो इसके कंपटीशन है। पहला कंपटीशन है H D F C mid cap opportunity, Kotak emerging और Axis mid cap mutual fund. अगर आप देखोगे एक साल के अंदर तो इसने रिटर्न काफ़ी हद तक कम दिए हैं और सेकंड हाईएस्ट रिटर्न दिए हैं। सबसे ज़्यादा रिटर्न देने वाला जो म्यूचुअल फंड है वो है H D F C mid cap opportunity fund. वहीं पर जो तीन साल के रिटर्न है उसके अंदर आप देखोगे तो सबसे ज़्यादा रिटर्न दिए हैं मोतीलाल ओसवाल मिड कैप के अंदर 35.86 परसेंट के सीएजीआर से। उसके बाद आता है H D F C mid cap, उसके बाद आता है कोटक इमर्जिंग और उसके बाद आता है एक्सिस फंड। और हम लाइफ सीएजीआर की भी बात कर लें तो 22.30 परसेंट के रिटर्न दिए हैं, जो कि अपने आप में बहुत ज़्यादा रिटर्न है। लाइफ सीएजीआर क्या होता है? लाइफ सीएजीआर होता है सिंस इंसेप्शन, जब से ये म्यूचुअल फंड बना है तब से कैलकुलेट होता है कि कितने परसेंट के सीएजीआर इसने आज तक दिए हैं, तो उसको हम लाइफ सीएजीआर कहते हैं। तो मोटे मोटे तौर पे अगर आप देखोगे तो लॉन्ग टर्म और अल्ट्रा लॉन्ग टर्म के अंदर इसने पैसा बहुत अच्छा बनाया है। वहीं पे अगर मैं एक साल की बात करूं तो यहाँ पे आपको थोड़ी सी दिक्कत देखने को मिल रही है। इससे ये पता चलता है कि जो रिकवरी है इसकी थोड़ी सी स्लो है अपने कॉम्पिटिशन से, लेकिन ये होती क्या है ये मैं आपको end of the video verdict वाले सेक्शन में बताऊंगा, तो वीडियो पूरी देखते रहो क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। अब बात करेंगे स्कीम्स की कि आपको कितना पैसा देना पड़ेगा इस म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने के लिए। तो स्कीम्स के अंदर आप देख सकते हो जो एक्सपेंस रेशियो है वो है 0.72% का, सेकंड हाईएस्ट एक्सपेंस रेशियो अपने कंपटीशन में दिख रहा है। एग्जिट लोड एक परसेंट है तो वो कंपटीशन के आसपास है, वो तो चल सकता है। एयूएम साइज की बात करें तो सबसे छोटा एयूएम साइज भी आपको मोतीलाल ओसवाल में दिख रहा है, जो कि एक प्लस पॉइंट है, क्योंकि यहाँ पे जो चर्निंग है वो कैपेबिलिटी इनकी बढ़ जाती है। चर्निंग क्या होता है कि अगर एक मिड कैप म्यूचुअल फंड जाकर के पैसा इन्वेस्ट करना चाहे तो वो आराम से जाकर के इन्वेस्ट कर सकता है। वहीं पे अगर लार्ज कैप वाला एयूएम इन्वेस्ट करना चाहेगा तो वहाँ पे प्राइस फ्लक्चुएशन हो जाएंगी। इसके बारे में मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई हुई है, आप जाकर के हमारा प्लेलिस्ट जरूर चेक कर सकते हो। अब बात करेंगे पोर्टफोलियो की कि पोर्टफोलियो दिखता कैसा है, कैसा पोर्टफोलियो क्रिएट करा इन्होंने आपके लिए। और ये इंपॉर्टेंट सेक्शन है, इसको आराम से देखना और समझने की कोशिश करना कि चल क्या रहा है यहाँ पे। तो सबसे पहले देखते हैं एसेट एलोकेशन। एसेट एलोकेशन के अंदर 97.31% तक इक्विटी में इन्वेस्ट है और कैश इनके पास है 2.69% के आसपास, जो कि बहुत अच्छी बात है। इक्विटी के अंदर इन्वेस्ट करने से इसका मतलब ये है कि फुल्ली इन्वेस्टेड ये म्यूचुअल फंड है और हमें पता है कि आने वाले टाइम पे ग्रोथ आएगी मार्केट में, तो ये जो म्यूचुअल फंड है ये ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट उसका उठा पाएगा। वहीं पर जो कैश है ये इन्होंने इसलिए रखा हुआ है ताकि आपको या मैंने अगर कभी इनका म्यूचुअल फंड बेचा तो इनको अपना म्यूचुअल अब इनको अपने शेयर्स ना बेचने पड़े आपको पैसा देने के लिए, तो थोड़ा कैश इन्होंने रखा हुआ है, जो कि एक अच्छी बात है और एक प्लस पॉइंट भी है। अब बात करेंगे सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन की। तो जुलाई 2023 के अंदर जो सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन है वो है IT services, retail, online, specialised finance, diversify chemical, two wheelers. अगर हम बात करें आईटी सर्विसेज की तो मरा हुआ सेक्टर है, तो इसी वजह से यहाँ पे आता है वैल्यू investing.
सेकंड है रिटेल ऑनलाइन। रिटेल ऑनलाइन मतलब जोमैटो, स्विगी, पीबी फिनटेक ऐसी सारी कंपनियां जो कि रिटेल को टारगेट करती हैं लेकिन ऑनलाइन बिजनेस है उनका। तो अगर आप मोटे-मोटे तौर पर देखोगे तो वो प्रॉफिटेबल बिजनेसेस नहीं है, लेकिन ग्रोथ इस समय पे मार्केट में उनमें दिख रही है। इसके बाद आता है स्पेशलाइज्ड फाइनेंस, डाइवर्सिफाई केमिकल और टू व्हीलर। तो ये सारे सेक्टर भी इस समय पे काफ़ी हद तक पिटे हुए हैं। टू व्हीलर के अंदर जो दिक्कत आ रही थी वो आ रही थी इंटरेस्ट रेट की वजह से, जहाँ पे आपको ग्रोथ दिखेगी। डाइवर्सिफाई केमिकल के अंदर आपको बहुत ज़्यादा रनअप ऑलरेडी दिख गया था कोविड में, तो इसी वजह से कंसोलिडेशन दिख रहा है। मोटे मोटे तौर पे सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन काफ़ी शानदार इन्होंने बनाया हुआ है और इसके लिए भी मेरी साइड से थम्स अप। अब बात करेंगे टॉप करंट होल्डिंग की और देखेंगे किसके अंदर सबसे ज़्यादा पैसा इन्होंने इन्वेस्ट करा हुआ है, कौन से म्यूचुअल फंड में। करंट होल्डिंग पैटर्न के अंदर आपको दिखेगा सबसे ज़्यादा जोमैटो, और उन्होंने रिसेंटली काफ़ी अच्छा स्टेक और खरीदा हुआ है। जोमैटो एक प्रॉफिटेबल बिजनेस नहीं है आने वाले टाइम पे, लेकिन उम्मीद लगाई जा रही है आने वाले टाइम पे ये अच्छा बिजनेस करेगा। इसके बाद आता है tube investment, KPIT technology, Coforge, persistent system, Balkrishna industry, Deepak nitrite and Prestige estate projects. ये मेनली इसके सबसे बड़े होल्डिंग है, जो कि मेरे को आधे अच्छे लग रहे हैं और कुछ जो stocks हैं वो मेरे दिमाग के बाहर हैं कि वो इन्होंने रखे हैं तो क्यों रखे हैं। इस सब के बारे में हम बात करेंगे नेक्स्ट सेक्शन के अंदर। और ये थी इसके मेन होल्डिंग। पांच साल के अंदर 16.89% का रिटर्न है, तीन साल के अंदर 35.46% के सीएजीआर से रिटर्न है, वहीं पे एक साल के अंदर 45.13। काफी सारे स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड भी नहीं दे पा रहे हैं ऐसा रिटर्न। काफी सारे बोलते हैं कि स्मॉल कैप 35% रिटर्न दे रहा है, बहुत अच्छे रिटर्न है। भाई मिड कैप दे रहा है 43% का रिटर्न, तो स्मॉल कैप तो कितने ज्यादा रिटर्न देने चाहिए, क्योंकि वॉलेटाइल नेचर इससे ज्यादा है। तो इसी वजह से मैं ये कह रहा हूँ कि मिड कैप होने के बावजूद ये म्यूचुअल फंड अभी तक हमें काफी अच्छे रिटर्न दे पा रहा है। अब बात करेंगे इसके कंपटीशन की। इसके मेनली तीन कंपटीशन दिख रहे हैं यहाँ पे, एक है कोटक, एक्सिस और Nippon, emerging fund, mid cap और ग्रोथ फंड। एक साल के अंदर इसने सबको बहुत ही बुरे लेवल पे बीट करा है, कम से कम सात परसेंट से ज्यादा रिटर्न दिए हैं, 45.43, और बाकी के रिटर्न आप देख सकते हो यहाँ पे। लास्ट तीन साल के अंदर 37.22% के सीएजीआर से रिटर्न दिए हैं। इसके बाद सेकंड नंबर पे आपको दिखेगा कोटक इमर्जिंग फंड, और लाइव सीएजीआर के अंदर भी आपको 20% के आसपास के रिटर्न दिए हैं। उसके सबसे पास आपको दिखेगा कोटक इमर्जिंग फंड। तो इससे क्या पता चलता है, इन दोनों में से कोई एक फंड अगर हम ले लें तो वो चीज अच्छी हो सकती है, लेकिन अगर मेरे को बेस्ट मिल रहा है तो मैं सेकंड बेस्ट की साइड क्यों जाऊं। तो इसी वजह से अभी तक हमें ज्यादा अच्छा दिख रहा है। अब हम देखेंगे एक्सपेंसेस इसके। एक्सपेंसेस के अंदर अगर आप देखोगे तो एक्सपेंस रेशियो उसका 0.91% के आसपास है, जो मुझे लगता है एक्चुअली बहुत ज्यादा है और ये एक मेजर ड्रॉबैक आपको दिखेगा। इसके अलावा एग्जिट लोड जो है एक परसेंट के आसपास है, जो कि मुझे लगता है डिसेंट है, बिकॉज कंपटीशन के अंदर सारी चीजें काफी अच्छे लेवल पे दिख रही है। लेकिन उससे भी अच्छी चीज, निपॉन के हालात बुरे हैं इस सेक्टर के अंदर, क्योंकि हर, हर एरिया के अंदर निपॉन भी अच्छा नहीं कर सकता ना, वो मिड कैप स्मॉल कैप में कर रहा है, लेकिन यहाँ पे बुरे हैं, फिर भी एक परसेंट के एक्सपेंस रेशियो क्यों ले रहे हो भाई, तो इस फंड को तो छोड़ ही देते हैं।
लेकिन अच्छी बात अभी तक है कि मिड कैप वाला हमें सही दिख रहा है एक्सेप्ट एक्सपेंस रेशियो। अब देखेंगे पोर्टफोलियो कैसा इन्होंने डिजाइन करा है, उसके बाद बात करेंगे वर्डिक्ट की। आज का पोर्टफोलियो अगर आप नोट करोगे तो 93.94% के आसपास इन्होंने इन्वेस्ट करा हुआ है इक्विटी के अंदर। कैश इनके पास 6.06% के आसपास है। मेरे हिसाब से ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा कैश आपको रखना चाहिए क्योंकि किसी इन्वेस्टर को अपनी म्यूचुअल फंड बेचने पड़ेंगे तो आपको शेयर बेच करके पैसा देने की जरूरत नहीं है, आप कैश से निकाल करके जरूर दे सकते हो। वहीं पर सेकंड चीज, अपॉर्चुनिटी मिलती है तो आप जाकर के इन्वेस्ट भी कर सकते हो। तो पांच परसेंट, छह परसेंट, मैं कह रहा हूँ सात परसेंट तक के कैश मेरे हिसाब से सही होते हैं, कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन ये भी डिपेंड करता है मुझे रिटर्न कैसा दे रहे हो। अगर आप मुझे रिटर्न कम दे रहे हो उसके बाद कैश है तो बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाती है, लेकिन रिटर्न अच्छे हैं तो मैं कैश इस समय पे अलाउ कर सकता हूँ। अब बात करेंगे सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन की। सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन में आपका मेन दिख रहा है auto parts, specialised finance, industry machinery, diversify chemical, IT services. Most of the sectors मुझे पसंद है इसके अंदर। ऑटो पार्ट्स जैसे रेट कट होंगे बहुत अच्छे रिटर्न देंगे, स्पेशलाइज्ड फाइनेंस अच्छी, अच्छा सेक्टर है, इंडस्ट्रियल मशीनरी ग्रोथ सेक्टर है, डाइवर्सिफाई केमिकल एक अच्छा सेक्टर है, कोई दिक्कत नहीं, आईटी सर्विसेज एक डिसेंट सेक्टर है, स्मॉल कैप और मिड कैप की अगर आप बात करोगे तो, और ये मिड कैप का म्यूचुअल फंड है तो इस वजह से आईटी सर्विसेज यहाँ पे भी थम्स अप है। तो सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर भी मुझे कोई दिक्कत नहीं है। इवन काफी सारे ऐसे सेक्टर हैं जिसके ऊपर पर्सनली मैं खुद भी ज्यादा बुलिश हूँ, तो मेरी investing स्टाइल से एटलीस्ट इनकी investing स्टाइल अभी तक तो मैच कर रही है। अब बात करेंगे टॉप पिक्स की, ये कौन से स्टॉक इन्होंने टॉप होल्ड करे हुए हैं। सबसे पहला स्टॉक इनके पास है इंडियन होटल्स, टाटा का ही है, लेकिन यार मुझे पर्सनली इतना कुछ ज्यादा पसंद नहीं है होटल बिजनेस तो, बट ठीक है इन्होंने पिक करा हुआ है, अच्छे रिटर्न दे रहे हैं एटलीस्ट अभी के लिए, तो बढ़िया चीज है। इसके बाद है एच ए एल हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स, अच्छे रिटर्न दे रहा है, बहुत ही तगड़े बोल रहा है। मैक्स हेल्थ केयर ठीक है, एक हेल्थ केयर चल जाएगा। चोला बहुत अच्छे रिटर्न दे रहा है, बहुत बढ़िया चीज है, कोई दिक्कत नहीं है। अपोलो टायर्स बढ़िया है, भारतीय इलेक्ट्रॉनिक्स ठीक है, बढ़िया है। सुंदरम बहुत ही अच्छे stocks हैं अभी के देख करके तो यार मजा आ रहा है कि इस तरीके के स्टॉक अगर आप पिक कर रहे हो मिड कैप के अंदर, नोन कंपनियां हैं, ग्रोथ कंपनियां हैं, तो इस तरीके का आप पोर्टफोलियो क्रिएट करो ना। आप बोलोगे एक्सिस को बुरा कह रहे हो, यार ऐसा पोर्टफोलियो क्रिएट करो ना, अच्छा बोलूंगा ना, क्या दिक्कत है। मेरे को कोई पैसा नहीं दे रहा, ना मुझे एक्सिस ने बुराई के लिए पैसे दिए थे, ना मुझे एच डी एफ सी ने अच्छाई के लिए पैसे दिए, बिकॉज ये बहुत बड़े म्यूचुअल फंड है। मेरा तो चैनल ही इतना सा है क्योंकि आप लोग लाइक और सब्सक्राइब करते नहीं हो, तो इस वजह से मुझे किसी ने पैसे नहीं दिए। जो चीज मेरे को पर्सनली पसंद आती है वही मैं आपके साथ बोलता हूँ। ऑनेस्ट रिव्यू भाई, अच्छा है तो अच्छा है, बुरा है तो बुरा है। टाटा कम्युनिकेशन बढ़िया है, बीकेटी अच्छा है भाई, ए इंजीनियरिंग अच्छा है, परसिस्टेंट, मतलब मेरे को इसके stocks पर्सनली बहुत ज्यादा पसंद आए हैं जो इन्होंने इन्वेस्ट करा हुआ है। और आप एक चीज नोट करोगे, मैं पर्सनली आपको काफी बार बोलता हूँ, करंट होल्डिंग के अंदर आपको पांच परसेंट, उसके बाद एटलीस्ट तीन तीन परसेंट के आसपास तो इन्होंने इन्वेस्ट करा हुआ है, उसके बाद दो दो परसेंट के आसपास तो इन्होंने इन्वेस्ट करा हुआ है मोस्ट ऑफ द कंपनी के अंदर। मैंने कुछ कुछ ऐसी कंपनियां देखी हैं, ऐसे म्यूचुअल फंड देखे हैं जहां पे एक एक परसेंट, वन पॉइंट टू परसेंट के आसपास होल्ड करते हैं। स्टार्टिंग में दो दो परसेंट के होल्ड कर लेंगे दो तीन कंपनियों के अंदर, उसके बाद एक परसेंट, दो परसेंट, मतलब क्या यार इतना डाइवर्सिफिकेशन अच्छा नहीं है, रिटर्न ही नहीं बनेंगे इस केस के अंदर तो। तो इस वजह से इस सेक्टर के अंदर अभी तक मुझे ये म्यूचुअल फंड अच्छा दिख रहा है।
पाँच साल के अंदर 29.19 परसेंट के सीएजीआर से रिटर्न है, तीन साल के अंदर 39.42 परसेंट के और एक साल के अंदर 28.88 परसेंट का रिटर्न। बहुत ज्यादा अच्छा रिटर्न है as a mid cap mutual fund, काफी ज्यादा अच्छा रिटर्न है। इसके बारे में मैं बात नहीं करता क्योंकि बेंचमार्क यहाँ पे बीट हो रहा है। लोग बोल सकते हैं स्मॉल कैप से कम है, लेकिन वॉलेटाइल भी कम है ये म्यूचुअल फंड। स्मॉल कैप में रिस्क ज्यादा होता है, मिड कैप में रिस्क उसके अपेक्षा थोड़ा कम होता है, इसी वजह से रिटर्न थोड़े से कम आते हैं। लेकिन अब बात करेंगे क्या ये अपने कॉम्पिटिशन को बीट कर भी पा रहा है या फिर मैं फालतू में इतना ज्यादा खुश हो रहा हूँ। अगर आप कॉम्पिटिशन की बात करोगे तो एक साल के अंदर 29.74% के रिटर्न है, वहीं पे जो H D F C mid cap है उसने धूल चटा दी है इसे। उसके बाद भी कोटक इमर्जिंग ने भी काफी अच्छे रिटर्न दी है, वहां पे एक्सिस ने थोड़े कम दिए हैं। तो एक साल के अंदर पिटाई हो गई है क्वांट की थोड़ी सी ज्यादा। तीन साल की बात करोगे तो तीन साल के अंदर इसने बाकी सबको धूल चटा दिया है और ऊपर की साइड आ चुका है। और लाइव सीएजीआर के अंदर ये पीछे चला जाता है। एक्चुअली ये काफी पुराना फंड है भी नहीं, तो यहाँ पे लाइव सीएजीआर देखना सही होगा भी नहीं। लेकिन मोटे मोटे तौर पर अगर मैं पास्ट रिटर्न की बात करूं तो यहाँ पे सेकंड या थर्ड हाईएस्ट रिटर्न मुझे लगता है, और मुझे लगता है एक डिसेंट फंड चल रहा है अगर हम कॉम्पिटिशन से रिलेटेड बात करें स्पेसिफिकली। लेकिन लोग पास्ट रिटर्न होते हैं वो फ्यूचर के रिटर्न गारंटी नहीं करते, इसी वजह से पोर्टफोलियो हम बार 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 फोकस करते हैं कि आपको पोर्टफोलियो देखना जरूरी है। लेकिन उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट एक चीज होती है, वो होती है एक्सपेंस रेशियो, जिसके लिए मैं थोड़ा सा ज्यादा पॉजिटिव हूं। मेरे से पैसा कम लो यार, मेरे को कम से कम देना है, तो एक्सपेंस रेशियो देखना जरूरी हो जाता है। जैसे आप स्कीम पे आते हो तो यहाँ पे देखिएगा आपको एक्सपेंस रेशियो 0.63 के आसपास। अगर आप इससे कॉम्पिटिशन, अगर आप कंपटीशन से कंपेयर करोगे तो आपको second highest expense ratio quant के दिख रहे हैं। तो क्या ये अच्छी बात है या नहीं है? जिस हिसाब से आप रिटर्न्स की बात करोगे तो रिटर्न के अंदर भी ये सेकंड हाईएस्ट रिटर्न के आसपास दे पा रहा है। तीन साल की बात करोगे, एक साल के अंदर तो रिसेंटली काफी ज्यादा पिट गया ये। अगर आप एग्जिट लोड की बात करोगे तो 0.50 है, जो कि एक अच्छा एग्जिट लोड है, कंपटीशन से कम ले रहा है। तो अगर किसी को एक साल से पहले ही बेचना होगा तो भी वो बेच सकता है। एयूएम साइज छोटा है तो मेरी एक्सपेक्टेशन है थोड़े ज्यादा अच्छा रिटर्न, लेकिन क्वांट के रिटर्न में लास्ट कुछ टाइम के अंदर थोड़ी सी प्रॉब्लम आई है, जो मैंने आपको स्टार्टिंग ऑफ द वीडियो ही बता दी थी। अगर आप क्वांट के पोर्टफोलियो पे आओगे तो यहाँ पे दिखेगा इक्विटी 91.56% के आसपास, उसको हेज करने के लिए इन्होंने डाला है 5.06% के आसपास ट्रेजरी बिल्स, मतलब एक फिक्स इनकम इन्होंने क्रिएट करी है। वहीं पे आप कैश की बात करोगे 3.15 के आसपास रखा है, और फ्यूचर एंड ऑप्शन मतलब रेयर ऑफ रेयरेस्ट जो फंड है वो इस चीज को अप्लाई करते हैं। फ्यूचर एंड ऑप्शन में जाकर के इनको इन्होंने हेज करने की कोशिश करी है, जो मेरे सबसे काफी अच्छी बात है। और यही जो चीज है इसके जो रिटर्न है उसको स्टेबलाइज करता है। अगर आप जो एचडीएफसी के रिटर्न है वो ज्यादा देखोगे तो अभी जाकर के अच्छे आने शुरू हुए हैं, पहले नहीं आ पा रहे थे, उस पर हम बाद में आएंगे, लेकिन अभी हम इस पे वापस रहते हैं यार, इतनी सारी चीजें डिस्कस करने के लिए तो मैं भटक जाता हूं, लेकिन इस समय पे हम इस वापस इस पे वापस आते हैं और सेक्टर देखते हैं कि कौन कौन से सेक्टर के अंदर इन्होंने इन्वेस्ट करा हुआ है। सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर पब्लिक बैंक के अंदर 14.21%, ऑयल एंड गैस के अंदर 13.77, फार्मास्यूटिकल के अंदर 11.46, प्राइवेट बैंक के अंदर 8.46 के आसपास, स्पेशलाइज्ड फाइनल के अंदर 7.26।
परसेंट के आसपास इन्वेस्ट करा हुआ है। पोर्टफोलियो वाइज मेरे को कोई दिक्कत नहीं लग रही है इसके अंदर। पर्सनली एक जो एरिया है वो नहीं पसंद, ऑयल एंड गैस नहीं पसंद, और मैं काफी टाइम से बोलता हुआ आ रहा हूँ। लेकिन जैसे यूक्रेन रशिया की वॉर हो रही है, मुझे लगता है इस वजह से ये जो रिफाइनरी वाला सेक्शन है कि भाई यू रशिया से खरीद रहे हैं, रिफाइन करके उसके बाद यूएस को बेच रहे हैं, ये वाला जो सेक्टर है इसको ये टारगेट करने की कोशिश कर रहे हैं और इन कंपनियों को इन्होंने पिक करा होगा। अब बात करेंगे टॉप होल्डिंग की, फिर वर्डिक्ट और उसके बाद आपके क्यूएनए। तो टॉप होल्डिंग कौन सी है ये देख लेते हैं। करंट होल्डिंग के अंदर रिलायंस इनके अंदर दिख रहा है, इन्होंने रिलायंस के अंदर रिसेंटली इतनी ज्यादा पोजीशन क्यों बनाई है मुझे अभी समझ नहीं आ रहा। एचडीएफसी दिख रहा है, एचडीएफसी के अंदर भी इन्होंने पैसा डाला है। उसके बाद पीएनबी दिख रहा है, इंडियन होटल दिख रहा है, टाटा कम्युनिकेशन दिख रहा है, अरबिंदो फार्मा दिख रहा है, केनरा बैंक दिख रहा है, सुंदरम फाइनेंस दिख रहा है, अल्केम लैब्स दिख रहा है, बॉश दिख रहा है, एस्कॉर्ट दिख रहा है, और तरीके के आपको सारे के सारे stocks देखने को मिल रहे हैं। तो अगर आप स्टॉक स्पेसिफिक बात करोगे तो मुझे एक अच्छा फंड दिख रहा है इस समय के आसपास। अगर आप मिड कैप की बात करते हो 65% के आसपास इनको मिड कैप कंपनियों के अंदर इन्वेस्ट करना होता है, उसके बाद ही अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर सकते हैं।